कंगना रनौत उतरी CAA के सपोर्ट में बॉलिवूड एक्टर्स को कह दी ये बात तो आईए आपको बताते हैं केंद्रिय ग्रिह मंत्रालय ने सोमवार 11 मार्च को नागरिक्ता संशोधन अधिनियम CAA लागू कर दिया एक्ट्रेस कंगना रनौत ने इस कदम की तारीफ की है उन्होंने ग्रिह मंत्री अमित शाह के साथ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की एक तस्वीर शेयर करने के लिए इंस्टाग्राम स्टोरीज का सहारा लिया उन्होंने CAA अधिसूचना के प्रती अपना समर्थन दिखाने के लिए भारतिय जंडे की इमोजी के साथ CAA लिखा कंगना ने 2014 का एक पुराना वीडियो शेयर किया जिसमें पीए मोदी CAA के पीछे के विचार के बारे में बात कर रहे थे इसके साथ ही उन्होंने लिखा इससे पहले कि आप CAA के बारे में कोई राए या भावना बनाएं पहले यह समझें कि इसका मतलब क्या है यह पहली बार नहीं है जब कंगना CAA को लेकर बेबाक हुई है 2019 में उन्होंने CAA विरोध प्रदर्शन पर बॉलिवुड एक्टर्स की कथि चुप्पी पर निशाना साधा था और उन्हें कायर कहा था यह पूछे जाने पर कि क्या उन्हें लगता है कि एक्टर अपने विचार व्यक्त करने के परिणामों के डर में जी रहे हैं कंगना ने कहा था नहीं, वे हर चीज के डर में रहते हैं वे सबसे डरे हुए इंसान हैं वे कायर हैं वे स्पाइनलेस लोग हैं इसी लिए वे बाहरी लोगों को धमकाते हैं वे लड़कियों को धमकाते हैं क्योंकि वे कायर हैं और मुझे लगता है कि असल में उनके यह पूछे जाने पर कि क्या उन्हें लगता है कि एक्टर अपने विचार व्यक्त करने के परिणामों के डर में जी रहे हैं。 कंगना ने कहा था, नहीं, वे हर चीज के डर में रहते हैं, वे सबसे डरे हुए इंसान हैं, वे कायर हैं, वे स्पाइनलेस लोग हैं, इसी लिए वे बाहरी लोगों को धमकाते हैं, वे लड़कियों को धमकाते हैं, क्योंकि वे कायर हैं, और मुझे लगता है कि असल में उनक पेश करना, बंद करना होगा. हमें उन्हें अपने गाईड के तौर पर पेश करना, बंद करना होगा. हमें उन्हें देखना होगा की वे कौन हैं?